अब बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है पंजाब के Bathinda में मिलिट्री स्टेशन में फायरिंग की वारदात हुई है। सुबह लगभग चार बजकर पैंतीस मिनट पर मिलिट्री स्टेशन में फायरिंग की घटना को अंजाम दिया गया है। फायरिंग में चार लोगों की मौत हुई है। ये बड़ी खबर है पंजाब से, जहां सेना ने इलाके को इस वक्त सील कर दिया है। बड़ी खबर पंजाब से, जहां Bathinda के मिलिट्री स्टेशन में फायरिंग हुई है। सुबह चार बजकर पैंतीस मिनट पर मिलिट्री स्टेशन में फायरिंग की घटना हुई है। फायरिंग में चार लोगों की मौत हो गई है। सेना ने इलाके को फिलहाल सील कर दिया है, क्योंकि इस वक्त आपको पता ही होगा पंजाब में जिस तरीके से माहौल बना हुआ है, उसी के मद्देनजर ये खबर काफी मायने रखती है, काफी अहमियत रखती है कि Bathinda के मिलिट्री स्टेशन में फायरिंग किसने की है, किसकी वजह से ये पूरी घटनाक्रम हुआ है। लगभग साढ़े चार बजे का ये पूरा मामला था, जहां फायरिंग में चार लोगों की मौत हुई है। फिलहाल सेना ने पूरा पूरे इलाके को इस वक्त सील कर दिया है। बड़ी खबर आपको बता दें Bathinda से, जहां पर Bathinda के मिलिट्री स्टेशन में फायरिंग हुई है। चार बजकर पैंतीस मिनट पर मिलिट्री स्टेशन में फायरिंग की घटना को अंजाम दिया गया है। फिलहाल पुलिस ने एहतियात के तौर पर सारे इलाके को सील कर दिया। राजेश हमारे संवाददाता, राकेश हमारे संवाददाता इस पूरी खबर पर नजर बनाए हुए हैं। राकेश, जरा पूरा मामला तफसील से बताइए, आखिरकार हुआ क्या,
मैम एक्चुअली वहाँ पे फायरिंग हुई है और उसको लेके वहाँ पे माहौल बहुत गंभीर है, तो उसको लेके अभी बहुत क्रूशियल है सिचुएशन अभी, तो पुलिस कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है, लेकिन हालात अभी बिगड़े हुए हैं मैम।
पुलिस क्या कह रही है इस बारे में, क्योंकि पंजाब का माहौल वैसे भी बहुत संगीन चल रहा है इस वक्त। राकेश,
जी बिल्कुल मैम, उसको देखते हुए अभी पुलिस अभी कंट्रोल करने की कोशिश कर रही है, लेकिन अभी पुष्टि कुछ भी नहीं हो रही है, तो अभी थोड़ी देर में इस, ये चीज क्लियर हो जाएगी, फिर इसके बाद आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी कुछ ही देर में।
लेकिन राकेश जरा ये भी बताइए, चार लोग मरे हैं, वो चार लोग कौन हैं, क्या सिविलियन हैं?
मैम इसके बारे में मैम अभी कोई भी पुलिस पुष्टि देने को रेडी नहीं है, कौन है, कहाँ से आए हैं, कहाँ से थे, ये इस चीज़ की जानकारी अभी नहीं मिली है।
जी
लेकिन अभी कुछ ही देर में आपको ये सारी जानकारी कंप्लीट करके पुलिस से बात करके सारी डिटेल लेके आपको क्लियर करवा देते हैं।
बिल्कुल राकेश, लेकिन सुबह साढ़े चार बजे का, लगभग चार बजकर पैंतीस मिनट की पूरी वारदात है, तब से लेकर अब दस बजे का वक्त हो गया है, क्या अभी तक पुलिस जानकारी नहीं जुटा पाई आखिरकार किसने फायरिंग की, वो भी मिलिट्री स्टेशन में घुस के? ये बहुत बड़ी बात है।
जी मैम बिल्कुल आपकी बात सही है। मैम एक्चुअली में क्या है ना कि एक बार बैसाखी का प्रोग्राम है, दूसरा अमृतपाल का, तो तीसरा ये है कोई हालात ना बिगड़े, सिचुएशन ना बिगड़े, उस, उस चीज को लेके वो इन चीजों को मद्देनजर रखते हुए अभी कोई भी चीज की पुष्टि नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन अभी कुछ ही देर में मैं आपको ये डिटेल सीनियर ऑफिसर से लेके मैं आपको दे देता हूँ।
चलिए आप इस खबर पर नजर बनाए रखिएगा राकेश। फिलहाल ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां पर Bathinda में इस वक्त फायरिंग की घटना सामने आई है। Bathinda Military Station पर सुबह लगभग चार बजकर पैंतीस मिनट पर ये पूरी वारदात हुई है। चार लोगों की मौत हो गई है। पूरे इलाके को इस वक्त सील कर दिया गया है। वहीं अभी भी पुलिस इस पूरे मामले पर कोई जानकारी नहीं जुटा पा रही है। जिस तरीके से हमारे संवाददाता इस पूरी खबर पर नजर बनाए हुए हैं, उनका कहना है कि पुलिस की ओर से अभी किसी तरह का कोई बयान जारी नहीं किया गया है। लगभग दस बजे का वक्त हो गया है, लेकिन अभी भी किसने फायरिंग की है, क्यों फायरिंग की है, वजह क्या थी, इसकी जानकारी जुटाई जा रही है।